गुड मॉर्निंग टू अल आफ यू चलिए आज हम लोग पून है एक नए चेप्टर पर चर्चा कर लेते हैं और उस चेप्टर को पलटने के बाद पॉइंट नमर वन जिसमें प्रेंशेप और प्रिय दसी पी दसी लेखा हुआ है है ना थोड़ा सा आप ध्यान देंगे इतिहास खास करके प्राचिन इतिहास का जो स्रोत है वह पुरा तात्विक स्रोत रहा है पुरा तात्विक कहने का तात्पड छे प्राचिन काल के प्राप्त आवसेशों का अध्यान करने पर वह आवसेश कैसा था तो भौतिक आवसेश था भौतिक अवसेस कहने से तात पड़े अभिलेखों की प्राप्ति का होना, सिक्के की प्राप्ति का होना, और जारों की प्राप्ति का होना ये सभी भौतिक अवसेस कहलाते हैं हमारे यहां जब East India Company बेपार करने के लिए आई और कालंतर में इन्हों ने भारतिय उप महाद्वीप को अपने कबजे में लेकर उप निवेशवाद स्थापित किया इसी East India Company के एक अधिकारी James Principe ने 1830 इसवी के दसक में ब्रह्मनी और खरोष्ठी लिपियों का अर्थ निकाला इन लिपियों का उपयोग सबसे आराम भी कभी लेखूं और सिकों में क्या गया है ये लिपियां छटी सताब्दी इसापुर्व की है और अधिकांस अभी लेखों पर और शिकों पर पिय दसी यानि मनुहर मुख आकृती वाले राजा का नाम लिखा है कुछ अभी लेखों में इसका नाम असोक भी लिखा है इसका मतलब है कि मौश्शमराट असोक का नाम बहुत ही फेमस था और अभी लेखों में प्राया असोक भी लिखा हुआ मिला है इस सोध से आरामभिक भारत के राजनितिक इतिहास के अध्यन को एक नई दिशा मिली क्योंकि भारतिय और यूरूपिय विद्वानों ने उप महादवीप शासन करने वाले प्रमोख राजवन्सों की वन्सावलियों की पुनर रर्चना के लिए विभिन भासाओं में लिखे अभी लेख और ग्रंथों का उप्योग किया प्रिणाम सरूप क्या हुआ बिस्वी सदी के आरंभिक दसकों तक उप महादवीप के राजनिती की तिहास का एक सामाजनी चित्र तैयार हो गया इसका मतलब है कि उन अभी लेखों की सहयता से उन सिक्कों की सहयता से मौरिस्वाम राज या फिर कहें छटी सताब्दी इसा पूरू कि सामाजिक और राजनितिक इतिहास की जानकारी बनना सुरू हो गया ठीक है इसके बाद बिद्वानों ने अपना ध्यान राजनितिक इतिहास के संदर्भ में लगाया और यह चानबिन करने की कोशिस करने लगे कि क्या राजनितिक परिवर्तनों और आर्थिक तथा सामाजिक विकासों के बीच कोई अंतर रहा कोई सम्मंध रहा बिलकुल रहा तो हम संद्शिप्त में चर्चा कर लेंगे फिर प्रारंभिक राज्य है तो मैंने कहा था कि सुल्ल महा जन्पत छठी सताब्दी इसापूर्ण में यही प्रारंभिक राज्य है सुल्ल महाजनपत में कुछ महाजनपत राजतंतरात्मक थे और कुछ महाजनपत गवंतंतरात्मक थे राजतंतरात्मक कहने का तातपड़ है कि जिन लोगों का सासन जिन राजियों का सासन जिन लोगों ने एक राजा के मारफत चलाया या कोई राजा ही अपना सासन चलाता हो परजा के उपर और वह पद वंसानुगत हो तो वह राजतंत्रात्मक कहलाता है मतलब राजा का सासन राजतंत्रात्मक कहलाता है और परजा का सासन गंतंत्रात्मक कहलाता है इस वक्त आपको दो ही गंतंत्रात्मक सासन मिलेंगे ठीक है और बाकी सब मिलेंगे परजाता अंत्रक इस्वरी राजतंत्रात्मक सासन मिलेंगे जो दो गंतंत्रात्मक सासन हैं वो वच्ची है जिसकी राजधानी वैसाली है और एक है गंतंत्रात्मक और मल जिसकी राजधानी पावा पूरी है मैं आपको रिविजन कर दू कि 16 महाजनपद कौन-कौन से हैं तो नौट कर लेंगे पहला महाजनपद का सी जिसकी राजधानी वारानसी दूसरी कावसल जिसकी राजधानी दो है उत्री भाग में इसकी राजधानी साकेत है दचनी भाग में इसकी राजधानी स्रावस्ती है तिसरा जो महाजनपद है अंग है जिसकी राजधानी चमपा है यह मालिनी के नाम से भी जाना जाता है ठीक है चौथा है मगद जिसकी राजधानी राजगिरह और गृवरज है पाचमा है वज्जी वैसाली है जो गंतंत्रातमक है चठा है मल ये भी गंतंत्रातमक है पावापुरी इसकी राजधानी है साथमा है चेदी महा जन्पद जिसकी राजधानी सोथिवती या सक्तिमती के नाम से जाना जाता है आठमा है वत्स इसकी राजधानी कौसांबी है नॉमा है कुरू इसकी राजधानी इंद्र प्रस्त है और दसमा है पांचाल जिसकी राजधानी दो है एक उत्री राजधानी अहिट शत्र है और दचिनी राजधानी कामपिल है ठीक है उसके बाद इगरमा है मतसी जिसकी तो आपको इन सोल्ला महाजनपत के बारे में जानकारी कहां से प्राप्त होती है तो निश्यत रूप से इसकी जानकारी हमें बौध ग्रंथ अंगुतर निकाय से प्राप्त होती है और जैन ग्रंथ भगवती सुत्र से प्राप्त होती है ठीक है लेकिन आप पाएंगे कि ये सुल्ला महाजनपत में से चार शक्तिसाली राज्तंतरात्मक राज्ये ठीक है महाजनपत कौन-कौन पहला है मगद महाजनपत ये राज्तंतरात्मक वत्स महाजनपत अवंती महाजनपत कौसल महाजनपत ये चार सक्तिसाली महाजनपत थे जो राज्तंतरात्मक थे जो सक्तिसाली थे और उत्तर भारत की राजनिती में उभ्रे इन्होंने क्या किया बाक लिया आगे चलकर 34 सताबदी इसापुर में मगद महाजन समराज के रूप में महान मौर्ष समराठ चंद्रगुप्त मौर्डी ने मौर्ष समराज की निव रखी ठेक है और क्या किया इन्होंने वत्स अवंति कोसल महाजनपत को मगद समराज में मिला लिया प्रेडाम सवरू और राजमंस भी रहे हैं तो पहला जो सासक रहा है पहला जो वंस मगद महाजनपत में सासन करने वाला रहा है वह है हर्यक वंस यह आपका जीयस में पूछा जाएगा इसको आपको याद रखने हैं हर्यक वंस हैं जो मगद राजमंस पर सासन करने वाली पहला वंस हैं विशार है ये देख लेंगे आप इसके बाद सासक हजाद सत्रू है उद्दीन है हर्यक बंस के बाद सैसुनाग बंस का आगमन होता है 412 इसापुर्व से लेकर 344 इसापुर्व इसकी कालकंड है प्रमुक्ष सासक सीसुनाग काला सोक हैं सैसुनाग बंस के पतन के बाद परमुक शासक महापदमनंद उग्रिशेन है, 344 इसापूर्व से लेकर 323 इसापूर्व तक इनका सासन रहा है, और अंतिमनंद सासक घननन्द की हत्या कर दी जाती है, और उसके पस्यात जबनन्द का पतन हो जाता है, तो मोज शमराज का निव पड़ता है, और महान मोज शम समराज, ठीक है, सुंग वन्स, मोज वन्स के पतन के बाद है, कन वन्स, चेदी वन्स, आंध्रसातवन वन्स, कुषान, शक और इसी तरह से आपको गुप्ट वन्स, इस चेप्टर में आपको गुप्ट वन्स तक पढ़ने हैं, भौथ ही हम संश्प्त में चर्शा कर रहे ह सुल्लों महाजन्पत के बारे में मैंने बता दिया आपको और इसको भी मैंने बता दिया प्रारंभिक समराज थोड़ा सा इसको देख लेंगे चुकि जितने भी मगत समराज में हुए उनमें से स्रवाधिक की इंपोर्टेंट श्रवाधिक महत्पून जो है वह महान मौश्रमराज असोक का सासन काल रहा है हालाकि मौश्रमराज की अस्थापन चंजगूत मौड ने किया था और इसकी सीमा जो है उत्तर पस्रिम भारत से लेकर यानि आज के इरान तक सर्ति हीवी सीमा से लेकर ठीक है इधार पूर्वी सीमा उडिशा और आसम की तरफ ठीक है दचनी सीमा केरला तमिलनाडू को छोड़कर दचनी आंध्र ठीक है उत्री आंध्र करनाटक तक है और पस्रिम की तरफ गुजरात तक इसकी सीमा रहा है मौर्जवन्स के बारे में जानकारी प्राप्त करना तो मैंने बता दिया है कि मौर्जवन्स के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे पास जो सरोत हैं वह पुरातात्विक्स रोत हैं और श्रायतिक्स रोत हैं ठीक है